नमस्कार वन इंडिया में आपका स्वागत है वहीं प्लेओफ के वेन्यू का एलान बाद में किया जाएगा टूर्णामेंट के दोरान शाम को शुरू होने वाले सभी मुकाबले साधे साध बजे से शुरू होंगे जबकि दिन के मुकाबले साधे तीन बजे दो पहर में शुरू होंगे विराइट कोली की टीम का पहला मुकाबला 21 सितंबर को सनुराइजर्स हैदराबाद के साथ खेला जाएगा शाम का ये मुकाबला है और दुबई में ये मैच खेला जाएगा इसके बाद कारवा आगे बढ़ेगा और 24 सितंबर को रोयल चालेंजर्स बेंगलोर का मुकाबला किंग सिलिबन पंजाब के साथ शाम साधे साथ बजे दुबई में ही खेला जाएगा इसके बाद 28 सितंबर को मुंबई इंडियन्स के साथ RCB का मैच होना है और वो भी दुबई में होगा इसके बाद 3 अक्टूबर को 63 वजे ये मुकाबला राजस्थान रोयल्स के साथ शुरू होगा RCB और राजस्थान का ये सीजन का पहला मुकाबला होगा 5 अक्टूबर को दिली कैफिटल्स के साथ विराद कोहली की टीम का मुकाबला दुबई में शाम को खेला जाएगा जबकि चन्ने सुपर किंग्स के साथ RCB का मुकाबला 10 अक्टूबर को शाम-7 बजे दूबई के ही मैधान पर खेला जाएगा इसके बाद RCB का कारवा और आगे बढ़ेगा और कोलकाता नाइटराइडर्स के साथ 12 अक्टूबर को शार जहां में शाम 7.30 बजे से मुकाबला शुरू हो जाएगा 15 अक्टूबर को किंग सिलवन पंजाब के साथ RCB का दूसरा मुकाबला सीजन का होगा शार जहां में ये मैच खेला जाएगा जबकि 17 अक्टूबर को दूबई में ही 3.30 बजे से राजस्तान रोयल्स के साथ एक बार फिर से RCB की टीम भिरने वाली है जबकि 21 अक्टूबर को 7.30 बजे आबू धावी में केक्यार के साथ RCB का मुकाबला होगा इसके बाद चन्ने सुपर किंग्स याने MS धोनी की टीम के साथ RCB का एक बार फिर से मुकाबला होगा 25 अक्टूबर को 3.30 बजे से दूबई में ये मैच शुरू होगा जबकि मुंबई इंडियन्स के साथ 28 अक्टूबर को शाम 7.30 बजे आबू धावी में RCB का एक बार फिर से मैच शुरू होगा जबकि 31 अक्टूबर को शार जहां के मैदान पर संवेजर्स हैदराबाद के साथ विराट कोहली की टीम आपस में भिरने वाली है इसके बाद 2 नवंबर को आखरी मैच दिल्ली कैप्टिल्स के साथ RCB का मैच खेला जाएगा आबू धावी में शाम 7.30 बजे तो ये है RCB की टीम का पूरा शेडूल जोइस बार IPL 2020 में खेले जाएंगे इस खबर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है One India के साथ